वही गुड मॉर्णिंग क्लास 10th कैसे हैं आप सब मेरा नम नितेश और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल NKC Learning Point तो कैसी चल रही है आप लोगों की बोड की प्रप्रेशन आई होब आप लोगों की प्रप्रेशन बहुत अच्छी चल रही होगी क्योंकि आप लोग लिए बोड मंत्रा सीरीज भी स्टार्ट हो चुकी है तो चलिए आज हम लोग कवर अप करने वाले कुछ अच्छे नुमेरिकल्स में भी आप लोग देखोगे जब आप बोड का सेंपल पेपर उठाना नुमेरिकल्स भी तो तरीके के मिलेंगे आपको एक तो टोटली केलकुलेशन बेस्ट होते हैं और एक होते हैं केलकुलेशन के साथ साथ थोड़ा साथ आपका concept भी चेक किया रहाए रह चुकिए है चलिए टाइम वेस्ट के विने स्टार्ट करते हैं आप लोग पहले एक बार खुद से कोशिश करके देखो किनों निमेरिकल्स को वीडियो पॉस्ट कर दीजिए चलो पहला कोश्चन है वायर ओफ लेंथ एल एंड रेजिस्टेंस आर इस स्क्रेश्च्ट सो अगर इस वायर की लेंथ एल है तो इसका अपना कुछ एरिया ओफ क्रॉस सेक्शन भी होगा इसका अपना कुछ एरिया ओफ क्रॉस सेक्शन भी होगा कोश्चन बोला जा रहा कि इस वायर को स्ट्रेच किया जाता है और स्ट्रेच इतना किया जाता है कि इसकी लेंथ एल से टु एल हो जाती है और जो एरिया ओफ क्रॉस सेक्शन है वो जस्ट हाफ हो जाता है अगर पहले A था तो अब नया area of cross section हो चोगा A by 2 तो चलिए अपने concepts को दिमाग में रखते हुए numerical start करते हुए हमारे पास resistance का formula होता था R equals to rho L by A R equals to rho L upon A यह formula होता था हमारे पास R equals to rho L upon A अच्छा नए case में क्या बोल रहा है new case new case में बोल रहा है आपसे कि length जो है नई length नई length में माल लेता हूँ L dash बोला L dash की value कितनी हो जाती है wire of length L and resistance R is stress so that the length is doubled यानि नई length हो चुगी है आपके 2L L dash की value बदा दे 2L और area of cross section नया वाला area of cross section में A dash माल लेता हूँ तो A dash की value हो चुगी है A by 2 यानि यह हो चुका है अब नया resistance, new resistance आपका क्या हो जाएगा new resistance हो जाएगा आपका R dash new resistance हो जाएगा आपका R dash चलिए formula में apply करते है R dash की value क्या हो जाएगा रो ठीक है L dash by A dash यार formula के हिसाब से तो यही होनी चाहिए नए resistance की value अब सारी values put up कर दीजे आप L dash की value आपके पास क्या है 2L और A dash की value क्या आपके पास A by 2 चलिए चेक कर लेते है R dash equals to row L dash की जाएगा 2L और whole का divided by A dash की जाएगा A by 2 जब आप इसे further solve करोगे तो यह 2 कहां जाएगा यार उपर जाएगा और R dash की value क्या आने वाली है आपकी R dash की value आने वाली है 2 पर जाएगा तो 2 into 2 4 यानि row 4 L by A 4 L by A अच्छे इसे थोड़ा सा arrange कर लेते हैं arrange कैसे कर लेते हैं 4 को आगे लेते हैं 4 row L by A यह देखो यह वाली चीज आपके पास जो है यह row L by A यह तो किसके बराबरती R के बराबरती value replace कर देते हैं तो R dash की value की आगई 4 times of R बिल्कुल सही कि जो नया resistance है अब आपका वो 4 गुना हो जाएगा पुराने वाले resistance की clear हुई मेरी बात तो यह था पहला numerical देख रहे पूरा concept based है इसमें calculation कुछ करनी नहीं पड़ी आपको और numerical भी solve out होगे आपका चलिए next question करते हैं मैं फिर से यह कहूँगा आप लोगों से एक बार खुछ से कोशिश करके देख एक बार आप चलो अगर आप लोगों ने try कर लिया और आप लोगों से नहीं हो पाया तो हम लोग कराते हैं फिर आपको यह सारे questions यार आप लोग एक proper notebook बनाओ और उस notebook में note करते रही है जिससे कि जब last time जब आप board देने जाओ तो आपके पास अच्छा खासा बंडार हो जाए science के questions का और आपको confidently board में यह लगे कि बिल्कुल हाँ यार अब तो आप बहुत अच्छा score करने वाले हो question है कि a nicrome wire has a resistance of 10 ohm एक nicrome का wire दे दिया आपको और बता दिया उसका resistance कितना है 10 ohm है और बुला जारा find the resistance of another nicrome wire whose length is three times and area of prosecution is four times the first one लगबग लगबग पहले जैसा ही numerical है question कह रहा है कि एक nicrome wire है आपके पास मान के चलो यह वाला nicrome wire है और इसका आपको resistance दे दिया 10 ohm बता दिया कि यह वाला virus का resistance है आपका 10 ohm बुला एक और nicrome का wire है एक और दूसरा nicrome का wire है लेकिन उसके conditions दे दी कुछ क्या condition दे दी find the resistance of another nicrome wire whose length is 3 times लेकिन यह वाला wire जो है पुराने वाले से 3 गुना लंबा है यह वाला wire ठीक है and area of cross section is 4 times the first wire और इसका area of cross section भी 4 गुना होगा that means यह नहावाला wire आपका comparatively पुराने wire के ज़्यादा मोटा है clear है चलिए condition बनाते हैं अपनी वही by question के सुरुवात कुछ ऐसे होगी आपको condition form करनी होगी और condition एक बार अगर form हो गई फिर आप numerical बहुत easily कर लोगे चलिए सबसे पहले answer वाला answer to करते हैं लोग start करते हैं आपके पास एक resistance का formula क्या होता था R equals to rho L by A R equals to rho L by A और इस R की value क्या दे दिया आपको 10 ohm दे दिये यह resistance आपको 10 ohm दे दिया यह नाइक्रोम वायर का case है for NICROM वायर for NICROM वायर resistance of tone and division एक दूसरा नाइक्रोम वायर है उसकी condition क्या दिये another NICROM वायर another NICROM वायर उसकी condition आपको दे दिये कि उसकी length जो है L dash मालो L dash की value क्या बोला है ने वाले नाइक्रोम वायर की है three times यह पुराने वाले के तीन गुना पुराने कुछ भी रही हो हमें नहीं पता कुछ भी हो सकती है 10 मीटर 20 मीटर 50 मीटर हमें नहीं पता हमें सिर्फ इतना पता है कि उससे तीन गुना बढ़िए तो हम 3L ले ले लेते हैं और area of cross section कितना दिया हो एं area of cross section 4 times और नया A dash क्या है 4 times of पुराना वाला यह conditions आपने रख दी अब नया resistance आपका क्या आएगा नया resistance आपका आएगा आर डेश इक्कोल्स टू फॉम्मले मा रख दीजिए रो एल डेश बाई एडेश रो एल डेश बाई एडेश और वैल्यूज रखते हैं रो की जगे पर रो अपना और एल डेश क्या हो गया आपका 3L और A डेश की वैल्यूज होगे यह 4A तो यहनि र डेश की वैल्यूज क्या होगी आप इसे फर्दर सॉल्फ करोगे तो 3 बाई 4 रो एल अपन ए 3 बाई 4 रो एल अपन ए और रो एल अपन ए यह क्या है आपका यह तो पुराना वाला resistance है तो इसकी जगे आप वैल्यू रि देखिए अगर आपको आर डेश निकाल लिए तो आपके बास फॉर्मला आ गया है 3 अपन 4 और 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 की वैल्यू आपको गिवन थी यह आर क्या है आर इसी रिजिस्टेंस ऑफ पुराना वाला नाय क्रूम वायर यह जो पहला वाला नाय क्रूम वायर है और उसकी तो 7.5 ओम यह है आपका कंप्लेट निमेरिकल क्लियर है तो बहुत आसान निमेरिकल था बस बेसिक्स आपके अगर क्लियर है तो कोई भी निमेरिकल आप अच्छे से अटेंड कर लोगे एक्जाम में क्लियर अच्छा एक बाद देख लिए तो वीडियो पर परफेक्ली स्क्रिंशॉट ले लो स्क्रिंशॉट ले लिया चलो तीसरी वीडियो स्टा तीसरा कोश्चन स्टार्ट करते हैं तीसरा कोश्चन है हमारा देखो ऐसे बहुत सारे निमेरिकल करा दूंगा यार मैं तुम लोगों को बोर्ड के एक्जाम तक बहुत सारे निमेरिकल बस आप प्लेट ऑफ एलेक्ट्रिक ओवन कनेक्टेट तो 220 वोल्ट लाइन हैस तू रजिस्टेंशेस ए एंड बी इच ओफ 22 ओम ठीक है इस रजिस्टेंशेस में भी यूज़ सेपरेटली इन सीरीज इन पेरलल फाइंड करेंड इन ओल त्री केसिज कोश्चिन बड़ा असान सा है होट प्लेट ऑफ एलेक्ट्रिक ओवन कोई एक एलेक्ट्रिक ओवन है जिसमां पीजा बगरा बनाते हो कुछ वैसा ही होगा उसमें दो रेजिस्टेंश की प्लेट लगी हुई है और दोनों का रेजिस्टेंश है 2200 अच्छा सारी गिवन चीजन लिख लेते हैं पहले होगा पहले को मैं बोलतेता हो आर वन डूसरे को मैं बोलतेता हूं की वेरिट तूंं दे रहिए आपको 22 और 22 ऑचा आप इसे जोशन प्लेट अनल तो यह ela का रिजिस्टेंश है ये प्लेट संद्धा है और ये Aj 20 तूका है अब कोश्चन में क्या गया रहा है कि आप करेंट निकालो करेंट कैसे कि अगर यह प्लेट सेपरेटली लगाई जाए मतलब यह प्लेट अलग लगाई जाए इसके साथ और यह प्लेट अलग लगाई जाए इसके साथ तो करेंट कैसे निकालोगे करेंट तीन केसे बनेंगे क और टीवेल्यु क्या है 22 Ohm आप अच्छा ये कहलो यह पहली प्लेट 1 के लिए निकाल देओ करेंट यह जो करेंट आप निकाल देओ ना फौर प्लेट 1 निकाल देओ for plate 1 separately connect की गई है तो एक बार पहले plate 1 connect की जाएगी और एक बार फिर दूसरी plate connect की जाएगी तो दोनों में answer same ही आएगा वैसे यह कितना आएगा 10 ampere आ रहा है current यह 10 ampere आपका plate 1 के लिए आगया और यही 10 ampere आपका plate 2 के लिए आएगा क्योंकि resistance same है voltage source भी से में तो आप लग देना for separately connection current will be 10 ampere for both the plates clear है पहला part second part क्या कह रहा है second part कह रहा है जब यह दोनों plate series में लगा दी जाए यह दोनों plate कैसे लगा दी जाए series में तो series में पहले आप R equivalent निकालोगे सबसे पहले आप R equivalent निकालोगे R equivalent क्या होगा आपका R 1 plus R 2 R 1 plus R 2 हो जाएगा R 1 की value भी 22 है और R 2 की value भी 22 है कितना होगा 44 हो R equivalent R equivalent आगया 44 हो आपका अब आप यहां से निकाल दीजे current आई कितना आ जाएगा यह जो मैं निकाल रहा हूँ ना यह second case है मेरा when both the plates are connected in series आप लिख लेना यह second case है बोट the plates are connected in series तो आई कितना आएगा I की value भाई की भाई कुछ भी अपॉन R equivalent तो आई की value हो नहीं है आपकी V है आपका कितना 220 divided by R equivalent कितना आपके पास 44 है बाइदे को calculation क्या करना सीधा सीधा पिछली बार जब 220 को 22 से divide किया तो answer आया 10 अब denominator double हो गया तो answer आपका half हो जाएगा तो answer कितना आजाएगा आपका 5 ampere answer आपका 5 ampere आजाएगा चेक कर लेना है वर जिस्टेक ना हो गई हो ठीक है answer आपका आगया 5 ampere तो यह दोनो cases आप note कर लो एक पर फिर में रब करके तीसरे case के लिए तरफ बढ़ता हो चलिए तीसरे case क्या कह रहा है कि अगर इन दोनों plates को आप parallel में connect कर दो अगर इन दोनों plates को आप कैसे connect कर दो parallel में तो parallel के लिए आप जो R equivalent निकालोगे वो parallel combination वाला निकालोगे parallel में रिजिस्टेंस कैसे निकालते हैं by case 3 case 3 parallel वाला कि अगर दोना plates कैसे connect कर दी जाए आपके parallel में तो 1 upon R equivalent क्या होगा 1 upon R1 plus 1 upon R2 clear तो यह 1 upon R1 1 upon 22 plus 1 upon 22 solve करोगे तो यह 2 upon 22 solve करोगे गया रहे यानि 1 upon R equivalent क्या गया 1 upon 11 तो R equivalent क्या जाएगा यहां से 11 reverse कर देते ना parallel में वही 1 upon Rp चल रहा होता तो Rp की value निकालनी तो reverse करतेंगे तो यह 11 ohm आगे आपका यह resistance क्या आगे गया रहे हों तो आप I की value क्या जाएगे I की value होती V upon R तो V की value तो वही 220 और R कित्ता हो गया 11 है तो अब I की value क्या आएगे आपके solve करके भाई पहले इसे आप कर देजे 11 two times यानि 20 ampere यह आपका 20 ampere आगे है तो I hope यह तीनो numericals आपको बहुत अच्छे से समाझ आएँगे यह तीसरे numerical में तो एक तरीवे से अच्छे से काम करने के लिए तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ आप लोगों से तब तक आप चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए जिससे कि सारी वीडियो के आप लोगों को मिलते रहें थैंक यू